पालक पनीर तो खाना सभी लोग पसंद करते हैं, लेकिन उसको कैसे बनाया जाए कि उसका स्वाद एकदम रेस्टोरेंट स्टाइल या ढाबे स्टाइल में आए। तो आज मैं आपको वैसे ही बताने जा रही हूँ। सिर्फ ये एक चीज़ मिलाइए और आपका पालक पनीर एकदम ढाबा या रेस्टोरेंट स्टाइल में बनेगा, बहुत ही टेस्टी बनेगा और आप कहेंगे कि हाँ ये होता है पालक पनीर। तो देखिए कितना बढ़िया ही लग रहा है देखने में, खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है।
नमस्कार दोस्तों, मैं सुषमा आपका Sushma ki Rasoi में स्वागत करती हूँ।
तो यहाँ मैंने 500 ग्राम पालक लिया है, जिसको अच्छे से धो के साफ़ कर लिया है और यहाँ पतीले में चार कप पानी लिया है और इसमें डाल देंगे हम पालक। पालक को पता है कि पालक पनीर बनाने से पहले बॉईल किया जाता है, तो यहाँ पालक को मैं डाल दूँगी इसके अंदर। सारे पालक डाल दिए हैं और इस तरह से डिप कर दें अंदर की साइड। और इसी के साथ यहाँ पे सात से आठ मैं काजू डाल रही हूँ और वो भी डालेंगे और हाफ़ चम्मच इसमें डाल रही हूँ मैं चीनी। चीनी इसलिए डाल रहे हैं थोड़ा सा जो पालक का कसेलापन है वो भी निकल जाएगा और इसका कलर चेंज नहीं होगा। तो बस यहाँ पे मैं अच्छे से इसको देखिए इस तरह अंदर की तरफ डिप कर दूँगी और इसको 10 मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे बॉईल कर लेंगे। 10 मिनट बाद आप देखेंगे पालक जो है अच्छी तरह से बॉईल हो गए हैं और इसका कलर भी चेंज नहीं हुआ है। तो अब करना क्या है, गैस को बंद कर देंगे और इसे हमें नॉर्मल पानी में निकाल लेना है। तो यहाँ मैं नॉर्मल पानी पे निकाल ले रही हूँ क्योंकि अभी ठंड का मौसम चल रहा है तो पानी जो है वो ठंडा है। अगर ठंडा नहीं है तो आप चिल्ड वाटर ले सकते हैं, इससे पालक का कलर चेंज नहीं होगा, ये और ज़्यादा पकेगा नहीं, इसका प्रोसेस वहीं पे रुक जाएगा। तो सारा जो पालक है मैं निकाल लेती हूँ, देखिए निकाल लिया है और पानी इसका मैं निकाल दूँगी जो ये पानी है। अब यहाँ पे कुछ मसाला तैयार करेंगे। यहाँ मैं दो टमाटर ले रही हूँ और उसी के साथ दो हरी मिर्च ले रही हूँ। इसका हम प्योरे कर लेंगे और इसको साइड में रख देंगे। अब ये भी यहाँ पे ठंडा हो चुका है, चलिए इसका भी प्योरे कर लेते हैं। अब ये देखिए पालक को इसी में मैं छान के डाल दूँगी पानी से निकाल के। पानी हमें इसमें बिल्कुल नहीं डालना है क्योंकि पालक जो है बॉईल है, बहुत आसानी से यहाँ पे प्यूरे हो जाएगा। तो इसको फटाफट से मैं प्यूरे कर लेती हूँ, एकदम फाइन प्यूरे कर लेना है। देखिए प्यूरे हो चुका है और पालक का कलर बिल्कुल भी चेंज नहीं हुआ है। अब यहाँ पे तीन बड़े चम्मच में सरसों का तेल डाल रही हूँ और यहाँ मैंने 250 ग्राम पनीर लिया है। तेल गरम हो चुका है, इसमें मैं हल्का सा पनीर को यहाँ पे फ्राई कर लूँगी। आप कच्चा भी डाल सकते हैं, लेकिन फ्राई करने से टेस्ट थोड़ा और बढ़ जाता है। तो यहाँ पे मीडियम फ्लेम पे मैं पनीर को हल्का सा फ्राई कर लूँगी। ये देखिए इस तरीके से दोनों साइड से आप इसको पलट लें और फिर इसके बाद जब ये फ्राई हो जाए तो इसको निकाल लेंगे। तो पनीर को इस तरह से देखिए यहाँ मैंने फ्राई कर लिया है। तो चलिए इसको निकाल लेते हैं क्योंकि हमें इसको बहुत ज़्यादा नहीं फ्राई करना है। तो पनीर देखिए यहाँ पे मैंने इसको फ्राई कर लिया है। तो सारे पनीर निकाल लेती हूँ प्लेट में। तो फटाफट से देखिए मैंने पनीर निकाल लिए। अब यहाँ पे हाफ चम्मच ले रही हूँ मैं जीरा। जीरा को यहाँ पे थोड़ा सा भून लेंगे ताकि इसका भी अरोमा तेल में आ जाए। तो यहाँ भून लेते हैं।
अब यहाँ पे मैंने दो मीडियम साइज़ का प्याज लिया है, जिसको मैंने एकदम बारीक काटा हुआ है और यहाँ पे बस इसको भी सारा प्याज मैं डाल दूँगी और इसको हमें ब्राउन कर लेना है, भून लेना है अच्छे तरीके से। तो देखिए यहाँ पे मैं हाई फ्लेम पे प्याज को भून लूँगी, बस इसका कलर चेंज होने देना है। तो यहाँ देखिए प्याज जो है भुन चुका है। एक बड़ा चम्मच यहाँ पे मैंने अदरक लहसुन का पेस्ट लिया है। अब इसको भी यहाँ पे भून लेंगे ताकि इसका कच्चापन भी निकल जाए। तो ये देखिए यहाँ पे मैं इसको भी थोड़ा सा भून लेती हूँ। ये भुन चुका है। अब जो हमने टमाटर और हरी मिर्च का पेस्ट तैयार किया था वो डाल देंगे इसके अंदर और इसके भी अच्छे से मिला लेंगे। तो यहाँ देखिए इसको मिला लेते हैं, सारी चीज़ें आपस में अच्छे से मिक्स कर लें और मिक्स करने के बाद इसमें मिलाऊंगी मैं कुछ मसाले। तो यहाँ मिला रही हूँ मैं एक पिंच हल्दी पाउडर मिला रही हूँ ताकि जो पालक का कलर है वो चेंज ना हो। एक चम्मच यहाँ मिला रही हूँ मैं लाल मिर्ची का पाउडर, मिर्ची आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। आधा चम्मच धनिया पाउडर मिलाएंगे, आधा चम्मच गरम मसाला पाउडर और नमक मिलाएंगे स्वाद के अनुसार। और ये सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए यहाँ पे इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो आपस में सारी चीज़ें अच्छे से देखिए यहाँ पे मिक्स हो गई हैं। मसाला यहाँ पे जले नहीं, इसके लिए यहाँ मैं डालूँगी थोड़ा सा पानी इसमें। तो दो बड़े चम्मच यहाँ पे मैंने पानी डाल दिया है ताकि मसाला जले नहीं। और अच्छे से मिक्स करने के बाद इसको हम ढक के तब तक पकाएंगे जब तक मसाला तेल ना छोड़ दे। लो फ्लेम पे मुश्किल से पाँच से छः मिनट लगेगा। तो देखिए मसाले ने यहाँ पे तेल छोड़ दिया है और मसाला यहाँ पे अच्छे से भुन के तैयार है, आप देख सकते हैं। एक बार कर लेते हैं इसको अच्छे से मिक्स। तो यहाँ देखिए मैंने इसको अच्छे से एक बार मिक्स कर लिया है। तो यहाँ मिक्स करने के बाद अब जो हमने पालक का प्योरे तैयार करके रखा है वो सारा इसके अंदर अब जाएगा। आप देख सकते हैं पालक का कलर बिल्कुल भी चेंज नहीं हुआ है, बिल्कुल बढ़िया कलर है, जैसा पालक होता है वैसा ही है इसमें कलर। तो यहाँ पे देखिए इसको अब अच्छे से मिक्स कर लेना है। देखिए कितना बढ़िया लग रहा है पालक जब मैंने इसमें डाला है प्यूरे तो कितना बढ़िया ये देखने में लग रहा है। बस अच्छे से मिक्स कर लिया। अब जो थोड़ा सा बच गया था जार में उसमें मैंने पानी डाल के निकाल लिया और इसको एक बार और कर लेंगे अच्छे से मिक्स, क्योंकि अभी जो ये प्योरे है थोड़ा सा गाढ़ा है। तो बस यहाँ पे देखिए अच्छे से मिक्स करने के बाद इसको हमें पकाना है। तो ढक के पकाऊंगी इसको मैं यहाँ पे। तो यहाँ पहले इसको ढक के बस पाँच मिनट के लिए लो फ्लेम पे पालक को थोड़ा पका लेंगे, क्योंकि पालक पहले से ही बॉईल है। तो पाँच मिनट इसको बहुत है बस पकने के लिए। अब देखिए एक बार अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे। पालक यहाँ पे पक के तैयार है अच्छे से। अब यहाँ पे मैं डाल रही हूँ पनीर। तो पनीर के जो टुकड़े हैं जो हमने फ्राई करे थे वो सारा इसमें डाल दूँगी मैं, और हल्के हाथ से मिक्स कर लें ताकि ये टूटे नहीं पनीर। तो बस यहाँ पे बस पालक पनीर देखिए बन के तैयार है। बस इसमें एक सीक्रेट इंग्रेडिएंट और जाएगा जो मैं आपको बता रही हूँ, तो बस वो मिलाना बस बाकी रह गया है। यहाँ लिया है मैंने एक चम्मच लिया है भुना हुआ कसूरी मेथी का पाउडर। तो बस यहाँ पे इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और ये पालक पनीर की रेसिपी बनके तैयार हो जाएगी।
अच्छे से मिक्स करने के बाद बस इसको दो मिनट और ढक के पकाएँगे लो फ्लेम पे ताकि कसूरी मेथी भी अच्छे से मिल जाए। तो देखिए दो मिनट बाद इसका कलर भी बहुत बढ़िया आ चुका है। गैस को बंद करते हैं और पालक पनीर को सर्व कर लेते हैं। तो देखिए यहाँ मैं इसको सर्व कर रही हूँ। आप देख सकते हैं जो पालक पनीर की ग्रेवी है कितनी बढ़िया लग रही है, बहुत ही क्रीमी टेक्सचर में है क्योंकि हमने जो इसमें काजू का पेस्ट मिलाया है बहुत ही बढ़िया उससे टेक्सचर आता है। तो यहाँ देखिए सर्व कर रही हूँ मैं इसको। आप नान के साथ खाइए, बहुत ही बढ़िया लगता है। सिंपल रोटी के साथ भी खाएंगे तो बहुत टेस्टी लगता है। तो यहाँ देखिए मैं सर्व कर रही हूँ। देखने में जितना बढ़िया लग रहा है, खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। तो एक बार आप मेरे तरीके से ज़रूर बनाएं, आपको बहुत पसंद आएगा। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। और यहाँ देखिए ऊपर से डाल दिया मैंने देसी घी ताकि जिसका शाइन है और बढ़ जाए, देखने में और अच्छा लगे। Thank you.